हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। IB ACIO Grade II 2023 examination जिसका नोटिफिकेशन आपका नवंबर में रिलीज किया गया था, उसकी फाइनली एग्जाम डेट आ चुकी है। ठीक है, मैंने जब नोटिफिकेशन को डिटेल में एक्सप्लेन किया था तो उस टाइम पे भी मैंने आप लोगों को बताया था कि जनवरी के लिए आप रेडी रहना, आपका एग्ज़ाम जनवरी में कभी भी हो सकता है, क्योंकि उससे पिछले 2020 के अंदर जब नोटिफिकेशन आया था वो दिसंबर में आया था और फरवरी में एग्जाम कंडक्ट कराया गया था। यहाँ पे काफ़ी सारे यूट्यूबर्स और लोग बोल रहे थे कि फरवरी में एग्जामिनेशन होगा, लेकिन उस टाइम पे भी आपको आइडिया तो दे ही दिया था कि जनवरी के लिए आप रेडी रहें। ठीक है, तो उसके बारे में सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करेंगे, किन चीज़ों को आपको ध्यान रखना चाहिए, किस तरह से आपको प्लानिंग करनी चाहिए अपने नेक्स्ट वीक की, क्योंकि एग्जाम बिल्कुल आ चुका है। जिन लोगों ने फॉर्म भरा था वो अपना मेल चेक कर लें, आपको मेल में सारी डिटेल्स मिल चुकी होंगी। ठीक है, तो मेल के अंदर आपको यहाँ पे डेट मेंशन होगी। यहाँ पे मेरे पास कुछ एस्पिरेंट्स ने भेजा है जिनका एग्जामिनेशन 17 जनवरी को है, किसी का मॉर्निंग शिफ्ट में है, किसी का अलग शिफ्ट में हो सकता है, और कह रहे हैं कि 18 जनवरी को भी पेपर है, तो दो दिन में शायद एग्जाम कराया जाएगा, हो सकता है और डेज पे भी हो, जिसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं हो, लेकिन आपकी एग्जामिनेशन 17 तारीख से स्टार्ट है, ये मान के चलें। अपना एक बार ईमेल चेक करें, आपको पता चल जाएगा आपका एग्जाम कब है। और आईबी का अगर आपने फॉर्म भरा है तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपकी सारी इन्फॉर्मेशन ईमेल पे ही दी जाती है। ऑल्दो हमें पता चल जाता है तो हम आपको बता देते हैं, लेकिन उनका कॉन्टैक्ट डायरेक्टली कैंडिडेट्स के साथ रहता है, तो इस चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखेंगे। ठीक है, और टीयर वन एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद टीयर टू और आगे की प्रोसेस चलेंगे। तो टीयर वन के लिए आपकी वन वीक की क्या प्लानिंग होनी चाहिए उसके बारे में डिस्कशन करते हैं यहाँ पे। ठीक है, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगी जो आपको ध्यान रखना है अभी के लिए। कुछ मिस्टेक्स होंगी जो आपको अभी नहीं करनी है। ठीक है, तो ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा। और साथ ही साथ जो हमारा ऑफिसर बैच है उसके अंदर हम Hindi भी अब ऐड कर रहे हैं फरवरी एंड तक, उसके अंदर सारी Hindi की क्लासेस भी मिल जाएंगी। तो जो लोग डेटर प्लस भी दे रहे हैं या फिर आ, कोई ऐसे एग्जामिनेशन दे रहे हैं जैसे यूपी पुलिस कांस्टेबल हो गया या और एग्जामिनेशन हो गए जैसे सीजीडी हो गया जिसके अंदर Hindi पूछी जाती है, तो वो सारे एग्जाम्स की आपकी Hindi उसके अंदर कवर करा दी जाएगी। लेकिन ये सारी क्लासेस फरवरी एंड तक अवेलेबल होंगी। हम अपने एंड पे कोशिश करेंगे जल्द से जल्द क्लासेस को आपके सामने इंपॉर्टेंट क्लासेस प्रोवाइड कर दी जाएँ बैच के अंदर। ठीक है, डेमो क्लास यूट्यूब पे मैंने ऑलरेडी डाल दी है, आप लोगों ने देख ही ली होगी। चलो अब मैं आगे बढ़ता हूँ। ठीक है, ईपीएफओ में टोटल वैकेंसी जो इस बार है हमारे पास वो 995 वैकेंसीज हैं, ये आप सब लोगों को पता है। ठीक है, कैटेगरी वाइज वैकेंसीज भी पता है आपको। जो टीयर वन एग्जामिनेशन होने वाला है उसमें Current Affairs आएगा, जनरल स्टडीज आएगी, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, रीजनिंग और English. ठीक है, ये पांच सेक्शंस आपके पूछे जाएंगे, हर एक से बीस बीस क्वेश्चन आपके आएंगे। 100 नंबर का आपका पेपर होगा और इसके लिए आपको एक घंटा दिया जाएगा। ठीक है, जब हमें एक घंटा इन पांच सेक्शन के लिए दिया जा रहा है तो वहाँ पे हमारी स्पीड भी ठीक होनी चाहिए। ठीक है, हमारा न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और रीजनिंग जो क्वेश्चंस हैं आपके वो भी आपके लगभग 40 क्वेश्चन है, तो स्पीड ठीक होगी। बहुत आ, आप लाइटली लेके जाएंगे पेपर को तो पेपर आपका छूट भी सकता है। तो रिकमेंडेशन ये रहेगी जब आप पेपर को अटैम्प्ट करेंगे तो आप सबसे पहले Current Affairs, जनरल स्टडीज़ और English, इन तीनों सेक्शन को सबसे पहले अटैम्प्ट करने की कोशिश करें, ठीक है। किसी क्वेश्चन में रुके ना, और उसके बाद आप रीजनिंग को के सेक्शन को अटैम्प्ट करें, उसके बाद आप मैथ्स सेक्शन को अटैम्प्ट करें, ठीक है। ऑल्दो पिछले साल जो मैथ्स का पेपर था कंपेरेटिवली ईजी था, बट स्टिल आपको मैथ्स को लास्ट में ही करना है। एग्जामिनर ने थोड़े मुश्किल सवाल बना दिए तो आप फंस सकते हैं, ठीक है। तो पेपर छूटना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। अब यहाँ पे काफ़ी सारे एसएससी एस्पिरेंट जो पेपर देंगे वो Current Affairs को इतने अच्छे तरीके से नहीं पढ़ते हैं, तो उनके लिए भी कुछ चीज़ें बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे अब आपके पास टाइम नहीं है। अगर आपने अभी तक डिटेल में Current Affairs नहीं पढ़े हैं तो एक हफ्ते के अंदर ही आपको सारी चीज़ें कवर करनी है, ठीक है। आपको अपनी प्लानिंग उसी हिसाब से करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा अब आगे बढ़ रहा हूँ इस चीज़ में और एक एक करके सारी चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। चैप्टर वाइज वेटेज जो 2020 पे पेपर हुआ था आपका, सिक्स शिफ्ट्स में पेपर कराया गया था, उसके सारे के सारे रीजनिंग में किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, आपके मैथ्स में किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जीके में किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस थे, और यहाँ पे Current Affairs के तो अलग से ट्वेंटी क्वेश्चंस थे ही, और यहाँ पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूट क्या कहते हैं English में किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस थे आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि आप English में देखेंगे यहाँ पे एंटोनिम एंड सिनोनिम्स के क्वेश्चंस नहीं थे, ठीक है, कॉम्प्रीहेंशन नहीं था यहाँ पे, ठीक है। अलग से इन्होंने क्लोज टेस्ट भी आपके एग्जामिनेशन में नहीं पूछा था। तो ये सारे सारे टॉपिक्स हैं जिनसे मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके बनाए गए थे, तो आपको इनको ही ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, ठीक है। जीके में इन इन टॉपिक से इतने इतने क्वेश्चंस थे, तो आपको उस हिसाब से प्रिपेयर करना है। Current Affairs की वेटेज बहुत ज़्यादा है, तो Current Affairs भी हमें अच्छे से देख के जाने हैं, ठीक है। ओवरऑल एग्जाम की कट ऑफ इतनी ज़्यादा नहीं जाती है इसकी, और इसके बाद टीयर वन आप क्वालिफाई करेंगे, लगभग दस गुना कैंडिडेट्स वैकेंसी के मतलब टेन थाउजेंड के आसपास टीयर वन को क्वालिफाई करेंगे, फिर फाइव थाउजेंड एक्सपीरियंस टीयर टू को क्वालिफाई करेंगे, उनका इंटरव्यू होगा और फिर फाइनल सिलेक्शन होगा। इंटरव्यू यहाँ पे मेजर रोल प्ले करता है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अपनी तैयारी आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से करनी है। अगर मैं बात करूँ इन सब की चैप्टर वाइज वीडियो सॉल्यूशंस भी हमने प्रोवाइड करा रखे हैं पिछले साल के पेपर के, अगर आपने नहीं देखे हैं, आप देखना चाहते हैं कि चैप्टर वाइज किस तरीके से क्वेश्चंस आए थे, तो आप वीडियो सॉल्यूशन से सीख सकते हैं अगर आपको कुछ सीखना भी है। अदरवाइज आपको उनकी पीडीएफ भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप पेपर के पेपर पैटर्न को एनालाइज अच्छे तरीके से कर सकते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। आप चाहते हैं कि सर फ्री में मैं मॉक्स दे पाऊँ, पिछले साल जो भी शिफ्ट हुई थी सारी शिफ्ट को वन बाय वन मैं मॉक की फॉर्म में देना चाहता हूँ। आप सेक्शनल मॉक देना चाहें, आप कंप्लीट मॉक देना चाहें, वो भी rbe की वेबसाइट पे फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, ठीक है। सॉरी मैं छः शिफ्ट बोल गया, शायद पिछली बार नाइन शिफ्ट में पेपर हुआ था। तो आप यहाँ पे सारे के सारे शिफ्ट्स को इन मॉक फॉर्म दे पाएंगे, ठीक है। ओवरऑल भी, सेक्शनल भी, English में, Hindi, सभी लैंग्वेजेस के अंदर, ठीक है। ये आप लोगों के लिए वहाँ पे अवेलेबल है। अगर आपको अलग से न्यू मॉक टेस्ट देने हैं तो IB की मॉक टेस्ट सीरीज भी हमने लॉन्च की हुई है। IB ACIO Grade II के आपको rbe एप्लीकेशन पे भी और rbe की वेबसाइट पे भी टेस्ट सीरीज पे क्लिक करके मिल जाएगी, जो वन फोर्टी नाइन रुपीज़ की है, जो आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं। IB twenty twenty three code use करेंगे तो उस पर टेन परसेंट डिस्काउंट आपको कल तक मिल जाएगा, ठीक है।
आगे मैं बढ़ता हूँ यहाँ पे, ठीक है। जब नोटिफिकेशन आया था तो ये सारी की सारी चीज़ें थी, दो 2020 में कुछ इस तरीके से हुआ था और आईबी वही पैटर्न फॉलो कर रहा है। पिछली बार भी विद इन टू मंथ्स इन्होंने एग्जाम ले लिया था नोटिफिकेशन निकलने के, और यहाँ पे भी यही हो रहा है विद इन टू मंथ। आपको लग रहा होगा आपके Current Affairs प्रिपेयर नहीं है, यकीन मानो आपके साथ जैसे बहुत सारे लोग हैं जिनके Current Affairs प्रिपेयर नहीं है, ठीक है। तो सभी लोग डिटेल में नहीं पढ़ के जा रहे, ठीक है। आपको ये मैटर करेगा बाकी लोगों के कंपैरिजन में आप कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, तो आपको उनसे बेटर परफॉर्म करना है। यहाँ पे टाइम सबको कम मिलता है, लोगों की तैयारी इतनी अच्छी नहीं हो पाती और जो बिगनर्स होते हैं वो फंस जाते हैं, वो इतने अच्छे तरह से प्रिपेयर नहीं कर पाते। तो आप अगर पहले से सीजीएल देते हुए आ रहे हो, तो cgl 2023 दिया आपने और एग्जाम दिए, तो आपके चांसेस selection के काफ़ी ज़्यादा हैं इसके अंदर, ठीक है। तो आपको अब आगे क्या करना है, देखो अगर आपने मैथ्स का बेसिक पढ़ रखा है तो कोई मैं पेड कोर्स यहाँ पे रिकमेंड नहीं कर रहा, फ्री प्लेलिस्ट हैं मैथ्स के क्रैश कोर्स की एक प्लेलिस्ट मिलेगी। अगर आपके बेसिक थोड़ा थोड़ा आइडिया है तो इस प्लेलिस्ट में आपको सिलेक्टेड क्वेश्चंस मिल जाएंगे, मैक्सिमम टाइप्स जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो कवर हो जाएंगे। तो इस प्लेलिस्ट को आप यूज करें जो जो टॉपिक्स आपके मैथ्स में पूछे जाते हैं उन टॉपिक्स के लिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, चाहे आप फ्री कोर्स यूजर्स हैं चाहे पेड कोर्स यूजर्स, दोनों को ही मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। अगर आपका कोई टॉपिक छुटा हुआ है जो आपको जल्दी कवर करना है तो ये प्लेलिस्ट आप जरूर देखें यूट्यूब पे। इसकी सारी की सारी प्लेलिस्ट की पीडीएफ भी आपको rbe की वेबसाइट पे मिल जाएंगी, ठीक है। वहाँ पे फ्री कोर्सेज में जाओगे तो वहाँ पे इंटरनली आपको सारी पीडीएफ दिख जाएंगी, मैं अभी आपको बता भी दूंगा। लेकिन ये सारी की सारी क्लासेस आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी अगर आपने डिटेल में नहीं पढ़ रखा और कुछ टॉपिक्स आपको कवर करने हैं। अभी आपके पास टाइम नहीं है, एक हफ्ते में बहुत डिटेल में एक चैप्टर भी आप ढंग से कवर नहीं कर पाएंगे मैथ्स का, तो आपको लिमिटेड चीज़ें जो आपने पढ़ रखी हैं पहले तो वो रिवाइज करो, और जो चैप्टर्स नहीं पढ़ रखे हैं मैथ्स के उसके आप बेसिक क्रैश कोर्सेज या बेसिक बेसिक वीडियोस देख जाओ, जिससे कि सिंपल क्वेश्चन आया तो आप कर पाओ मैथ्स का, छुटे ना। जीके के अंदर कोई टॉपिक आपका कवर्ड नहीं हो तो उसके लिए क्रैश कोर्सेज अवेलेबल है। जैसे बायोलॉजी का क्रैश कोर्स है, ढाई घंटे का है, इसमें सब कुछ तो कवर नहीं होगा ऑब्वियसली, लेकिन मेन मेन चीज़ें इसके अंदर कवर्ड है, वो आप जरूर देख के आए जाए। फिजिक्स का क्रैश कोर्स भी अवेलेबल है, यहाँ पे तीन घंटे का है, वो आप देख सकते हैं। केमिस्ट्री का है यहाँ पे अवेलेबल, और पॉलिटी का क्रैश कोर्स अवेलेबल, और इसी प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो इकोनॉमिक्स का क्रैश कोर्स भी अवेलेबल है। अगर इनमें से कोई सेक्शन आपका बचा हुआ है तो इन क्रैश कोर्सेज की मदद लें, यहाँ पे आप डिटेल्ड कोर्स का टाइम नहीं है, ठीक है। अगर एक दो का बचा हुआ है तो आप जितना ज़्यादा कवर कर पाएंगे इस टाइम पे उतना बेहतर है, क्योंकि एग्जाम बिल्कुल पास आपका आ चुका है और बिना चीज़ें पढ़े selection के चांसेस नहीं है, ठीक है। मैथ्स, रीजनिंग और English में आप मैक्सिमम कितना ही कर लोगे, आपको जीके की भी नॉलेज होनी चाहिए, तो क्रैश कोर्स में कुछ हद तक चीज़ें कवर हो जाएंगी। ऐसे ही अगर English की बात करता हूँ, English ग्रामर की तीन क्लासेस हैं ये, अगर स्टार्टिंग की तीन क्लासेस भी आप देखोगे क्रैश कोर्स की तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स यहाँ पे समझ आ जाएंगे, तो हो सकता है मैक्सिमम स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चन आप कवर कर पाएँ। और उसके अलावा वोकेबलरी की आपकी जो नॉलेज होगी आपको वही यूज करनी है। इस लिमिटेड टाइम में वोकेबलरी आप ज़्यादा नहीं सीख सकते, तो उसके पीछे ज़्यादा भागने में अपना टाइम वेस्ट मत करना। अगर वोकेबलरी अच्छी नहीं है तो फिलहाल उसे स्किप करो, एग्जाम राम भरोसे देने जाओ, अपना ग्रामर पोर्शन एक बार देख जाओ कि क्या क्या रूल्स होते हैं, ठीक है।
Current Affairs के मंथली hundred top current affairs Sachin sir कराते हैं, तो उसकी प्लेलिस्ट तो आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल है ही। लेकिन अभी सर ने अभी कल ही एक वीडियो आई थी पाँच घंटे की, सर ने लगातार बिना रुके लाइव एक वीडियो ली थी जिसमें 590 Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए हैं। ठीक है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इसमें चांसेस हैं कि बहुत क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में से मिल जाएं। ठीक है, हो सकता है ना भी मिले कुछ क्वेश्चंस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे Current Affairs की वेटेज बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें कराई जा रही हैं, लेकिन हो सकता है बिल्कुल उससे बाहर क्वेश्चन जा सकते हैं। लेकिन अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी, क्योंकि पाँच घंटे की वीडियो को कवर करने का मतलब है कि पाँच घंटे आपने देखने में लगाए, कम से कम पाँच घंटे और आपको देने पड़ेंगे इसे रिवाइज करने के लिए, जिससे कि एग्जाम में याद रहे, वरना आप भूल जाओगे। तो दस से पंद्रह घंटे आपको इस वीडियो का कंटेंट को कंज्यूम करने में लगेगा ही लगेगा। ठीक है, तो आप जरूर, अगर आपने नहीं पढ़ा है अभी तक, पूरे साल भर के इंपॉर्टेंट Current Affairs इसके अंदर है, आप देख लीजिएगा, यूट्यूब पे फ्री है। rbe की Current Affairs की फ्री ई बुक अवेलेबल है, जो जिसमें 167 के आसपास 168 पेजेस होंगे। पिछले एक से डेढ़ साल के सारे Current Affairs हैं, क्योंकि करंट अफेयर डेढ़ साल तक के एसएससी एग्जाम्स में या फिर टीसीएस जो पेपर बनाता है पूछ लेते हैं। आपके लिए जो IB ACIO का एग्जामिनेशन है उसके लिए जो पिछले बार जब पेपर हुआ था फरवरी 2021 के अंदर, उसमें मई जून जुलाई अगस्त के Current Affairs सबसे ज़्यादा पूछे गए थे। तो इस बार भी क्योंकि जनवरी में हो रहा है, मई जून जुलाई अगस्त के Current Affairs आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी एग्जामिनर कुछ भी पूछे वो कोई फिक्स नहीं होता कि हाँ ऐसा ही पूछेंगे, उसमें चेंजेस आ सकते हैं। बाकी इस ई बुक में कंसाइज वे में आपको मैक्सिमम चीज़ें मिल जाएंगी। जो सर ने क्लासेस ले रखी है इनके सारे के सारे क्वेश्चंस भी प्रिंटेबल फॉर्मेट में इसी ई बुक में लास्ट में डले हुए हैं मंथ वाइज, वो भी आप चाहें तो देख सकते हैं। ठीक है, तो टाइम कम है तो आप लिमिटेड कंटेंट ही कंज्यूम कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं, और आपको मल्टीपल वीडियोस देखने की जरूरत नहीं है। अगर आप Current Affairs कहीं और से कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना टाइम ज़्यादा ना लगाएं। ठीक है, आप रिवीजन के लिए चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं अगर आपने डीप में Current Affairs कहीं से पढ़ा है, if you want to revise, otherwise you can use e book. ठीक है, लेकिन अगर आपने कहीं से नहीं पढ़ा है और Current Affairs पढ़ने का सोच रहे हैं तो आप यहाँ से कवर कर सकते हैं कम टाइम में। पूरे साल भर का Current Affairs आपको भी पता है कि हर चीज़ कवर नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ चीज़ें छूटेंगी, बट ये है कि मेजर अगर ठीक ठाक पेपर रहा तो आपको अच्छे खासे क्वेश्चंस मिल सकते हैं। ठीक है, तो आप ये ई बुक फ्री अवेलेबल है टेलीग्राम चैनल पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, IB ACIO का टू का पेपर यहाँ पे ये है, 2017 में जो पेपर हुआ था, 2020 वाला रह गया। बाकी मैंने नोटिफिकेशन वाली वीडियो में सारी चीज़ें बताई ही थी, तो वो आप ध्यान रखें। देखो सात दिन है आपके पास, अभी टाइम टेबल बनाओ, क्योंकि अभी मल्टीपल वीडियोज आपको देखने को मिलेंगी। हो सकता है कोई दस या कोई कहे टॉप फिफ्टी Current Affairs of twenty twenty five, तो फिफ्टी Current Affairs में आप पूरे साल भर के Current Affairs नहीं कवर कर सकते। ठीक है, ऑब्वियस सी बात है आपको मल्टीपल वीडियोज मिलेंगी। ठीक है, तो आपको यहाँ पे फिल्टर करना पड़ेगा क्या चीज़ आपको देखनी है, क्या चीज़ नहीं देखनी। गारंटी किसी भी चीज़ से नहीं हो सकती सिलेक्शन की, लेकिन हाँ आप टाइम को अगर इफेक्टिवली यूज करेंगे तो कुछ चांसेस आपके बन सकते हैं अगर किस्मत ने भी साथ दिया, ठीक है। तो यही है, कोई भी चीज़ अब डिटेल में जाने का टाइम नहीं है। सबसे पहला काम तो आप ये कीजिए कि अब तक जितना भी आपने पढ़ा है IB ACIO examination के लिए, क्योंकि 7 दिन है, पता चलेगा 7 दिन में आप वो रिवाइज भी नहीं कर पाए। सबसे पहले तो आप वो चीज़ें रिवाइज कर लीजिए, ठीक है, जो जो चीज़ें आपने पढ़ रखी हैं। और उसके बाद अगर आपको टाइम मिलता है कि यार मुझे कुछ और पढ़ना है, तो आप देखिए कि क्या चीज़ आपकी कमी रह गई है। अगर Current Affairs की कमी है तो वो देख सकते हैं आप, ठीक है। अगर आपका मैथ्स में कोई सेक्शन बचा हुआ है तो वो आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। रीजनिंग तो आई होप आप सभी लोग कर ही लेंगे, ठीक है। बाकी आप टेस्ट जरूर लगाएं, डेली का एक मॉक टेस्ट जरूर लगाएं, ठीक है। अगर आप प्रीवियस ईयर का एज मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो वो आप दे सकते हैं। अगर आप न्यू मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो मॉक टेस्ट सीरीज से आप लगा सकते हैं, ठीक है। हमारे पास भी अवेलेबल है, हमने अपने एंड पे कोशिश करी है बिल्कुल रेलिवेंट मॉक्स आपके लिए बनाए। बाकी अगर आपके पास किसी और प्लेटफॉर्म की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, क्योंकि अभी 7 दिन बचे हुए हैं, आप चाहें तो अगर वहाँ पे अवेलेबल है, आपको ठीक लग रही है तो आप वहाँ की टेस्ट सीरीज देते रहें, क्योंकि ज़्यादा लेने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। वरना आप अगर आपके पास नहीं है और आपको टेस्ट देना है तो आईबी की भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइसेस में हमने रखी है, आप वो टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, ठीक है। डेली का आप एक टेस्ट दे सकते हैं, जितने कवर हो जाए, बाकी आप अपकमिंग एग्जामिनेशन में भी वो चीज़ यूज कर सकते हैं। फिलहाल तो ये है कि चैप्टर आप एक बार क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के जरूर देख के जाएं, किस टाइप के पूछे गए थे। प्रीवियस ईयर की कंपाइलेशन सारे टेलीग्राम पे चैप्टर वाइज पीडीएफ भी है और वीडियो सॉल्यूशंस भी हमने सारे के सारे करा रखे हैं, आप इसे फटाफट से कंप्लीट करें, ठीक है। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपसे मैं यही अलविदा लेना चाहूँगा। Bye bye everyone, all the best, take care and जय हिंद।